कोरोना वायरस से पूरा विश्व लड़ रहा है। चीन से शुरू हुए इस वायरस ने एक सौ पंचानवे देशों को घुटने पर ला दिया। भारत में भी इससे संक्रमित लोगों के आंकड़े तेजी से बढ़ रहे हैं। इस मुद्दे पर आज प्रधानमंत्री narendra modi ने देश की जनता से मन की बात कही। इससे ये तो साफ हो गया कि कोरोना की इस काली रात की सुबह अभी काफी दूर है। हमें अभी और हमें इंतजार करना होगा। सावधानी रखकर ही इस जंग पर जीत हासिल की जा सकती है। प्रधानमंत्री narendra modi ने जब जनता कर्फ्यू का ऐलान किया था तब ऐसा माना जा रहा था कि एक सप्ताह के बाद स्थिति ठीक हो सकती है, लेकिन विकसित देशों के कोरोना की मार के बाद हुए हाल को देखकर देश में इक्कीस दिनों का लॉकडाउन कर दिया गया। उस समय पीएम ने कहा था कि बस इक्कीस दिनों की जंग है जिसमें पूरे देश का साथ चाहिए। आज प्रधानमंत्री ने फिर से मन की बात की। मन की बात में स्थिति और साफ हो गई। इक्कीस दिन अब काफ़ी नहीं है इस कोरोना को हराने के लिए। प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा काफ़ी आगे तक जंग लड़नी है। आज उन्होंने कहीं भी केवल इक्कीस दिनों का नहीं कहा, यानी ये समय और बढ़ सकता है। घर पर पाबंदियां और बढ़ सकती है। घरों पर रहे, सुरक्षित रहे, यही संदेश सरकारों द्वारा फैलाया जा रहा है। और वैसे भी देश में जो हालात बने हुए हैं, मजदूरों का लगातार जैसे पलायन बढ़ रहा है, उससे स्थिति और भी ज़्यादा नियंत्रण के बाहर जा चुकी है।
कहाँ आए थे? कहाँ आए थे? अब कहाँ जा रहे हो? आगरा। किस काम के लिए आए थे?
इससे कोरोना को कई लोग निमंत्रण भी दे चुके हैं।
अच्छा, सूरत।
अब भारत में कोरोना का विस्फोट होने वाला है।
अब कैसे जाओगे?
इसे लड़ने के लिए हमारे देश के जाबाज नर्स, डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ लगातार प्रयास कर रहे हैं। खुद की जान की परवाह किए बिना पुलिसकर्मी, सफाईकर्मी, तमाम ऐसे लोग जिनकी सेवाओं की जनता को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, वे जुटे हुए हैं। लेकिन लोगों के कारण की गई चूक उनका काम और बढ़ा रही है। हमें सरकार के निर्देशों का पालन करना है। जैसा कि आज प्रधानमंत्री ने कई लोगों से बात भी की जिन्होंने कोरोना को हराया है और आज वे स्वस्थ है। उन लोगों ने भी सरकार और डॉक्टरों के सारे निर्देशों का पालन किया। हमें भी बस अपने घरों में रहना है, बार-बार हाथ धोना है और सामाजिक दूरी का खास ख्याल रखना है।